राजस्तान में विदान सबाद चुनाओं को लेकर मद्दान 25 नॉवंबर को होने जा रहा है उसी के साथ चुनाओं परचा लगातार बढ़ता जा रहा है कुछ गंटों बाद चुनाओं परचा थम जाएगा लेकिल आज अभी जोत्पुर्ट पहुंचे ते उत्तर हमें नहीं थी तो भी आज तक हमने धरम का साथ दिया भारत एक धर्म निर्फ्यक्षराज जी है और आज योगी जी का जो हमने बासन सुना है चुनावी सभा में तो मुझे लगता है कि आज जितनी संक्या यहां थी उससे डबल जीत हमारी होगी और कमल के फूल को निशान चुनाव का मौल बहुत अच्छ है और योगी सिर्कार आया है तो बहुत अच्छा लगता यह उमीद है कि जो मैलाओं की जो हिंसा हो रही है वो अब हिंसा बीजेपी के राज में खतम हो जाएगी और एक शूस आसन इस्थापित होगा जैजेश्री राम जैसे सपाई कर देंगे हम जोधपूर से बहुत अच्छे सपाई कर देंगे तब से हमें राम मंदी देखने को मिलेगा हमारी आने वाली जनरेशन को भी मौका मिलेगा यह सब मोदी जी और योगी जी के आने की वज़जी हुआ है कि इस बार कमल खिलने की बात की जा रही है किस तरह से लगा योगी जी का पूरे जोश और जुनोब में दो भयाम पहले ही थे और अधान से परिवर्तन प्रकर्दी का नियम है और राजस्तान की चिंता ने पूरा ठान ले आए कि इस बार रम परिवर्तन करके रहेंगे और सबसे बड़ी बात है कि यह सबसे बड़ी बात है कि यह सरदापुरा विदान सभा सीट है जहां से मुक्यमंद्री असोग गैलोथ कांग्रेस के प्रतियासी है उनके सामने प्रोफेसर डॉक्टर प्रोफेसर मेंदर सिंग्राट हो रहें अब देखना यह है कि 25 सारी को क्या होता है जोद्पूर से करनपूरी एवीप न्यूज